नमस्कार, मैं हूं नेहा, स्वागत करती हूं आपका a class news पर। आज की खबर लाई हूं टी ट्वेंटी विश्व कप के बारे में। बताया जा रहा है कोरोना के असर के कारण अब टी ट्वेंटी विश्व कप भारत की जगह UAE में हो सकता है। IPL 14 के अनिश्चित काल के लिए स्थगित होने के बाद अब October-November में भारत में होने वाले विश्व कप के संयुक्त अरब अब अब ये UAE में होगा। BCCI का मानना है कि विश्व कप में भाग लेने वाली कोई भी टीम यहां आने में सहज महसूस नहीं करेगी। इस बारे में अंतिम फैसला एक महीने में कर दिया जाएगा। IPL 2021 स्थगित किए जाने के बाद BCCI भी टीम 16 टीमों के टूर्नामेंट को आयोजित करने से कतरा रहा है। पता चला है कि BCCI के अधिकारियों की हाल ही में केंद्र सरकार के कुछ शीर्ष अधिकारियों से चर्चा हुई तथा टूर्नामेंट को UAE में आयोजित करने पर काफ़ी हद तक सहमति हो गई है। ये टूर्नामेंट नौ स्थानों पर खेला जाना है, जिनकी घोषणा अभी नहीं की गई है। भारत में अभी मेजबानी करना सुरक्षित नहीं है। BCCI के सूत्रों ने कहा है, IPL का चार सप्ताह के अंदर निलंबन इस बात का संकेत दे रहा है कि जबकि देश पिछले सत्तर वर्षों में अपने सबसे बुरे स्वास्थ्य संकट से जूझ रहा है, तब इस तरह की वैश्विक प्रतियोगिता की मेजबानी करना वास्तव में सुरक्षित नहीं होगा। उन्होंने कहा, भारत में नवंबर में COVID-19 की तीसरी लहर आने की संभावना है, इसलिए BCCI मेजबान रहेगा, लेकिन टूर्नामेंट संभवतः UAE में ही आयोजित किया जाएगा। स्वास्थ्य विशेषज्ञों ने सितंबर में भारत में तीसरी लहर की चेतावनी दी है। भारत में अभी स्थिति विकट बनी हुई है तथा पिछले कुछ समय से हर दिन तीन लाख से अधिक मामले सामने आ रहे हैं, जिससे अधिकतर क्रिकेट बोर्ड चिंतित है और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी ऐसी स्थिति में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट टीमों की सुरक्षा को लेकर जोखिम नहीं उठाएगा। इसके साथ ही आज का वीडियो समाप्त। धन्यवाद।